नमस्कार जनसत्ता में आपका स्वागत है चक्रवात विपरजॉय के चलते गुजरा समेत नौराजियों में अलर्ट जारी है केंद्री एजन्स यहां और राज्य सरकारे इससे निपटने की तैयारियों में जुड़ गई है चक्रवात के खतरे के बीच हम आपको बता रहे है कि अगर आप भी साइकलोन प्रभाविद जगह पर हैं तो क्या करें और क्या ना करें साइकलोन से पहले क्या करें अगर आपके अलाके में चक्रवात की चेतावनी है तो फॉरन कुछ काम कर लेने चाहिए मिसाल के तौर पर घर को चेक करें, जहां भी जरूरत हो मरम्मत करवाएं, दर्वाजों और खिड़कियों को दुरुस्त करवाएं घर के पास लगे पेड़ों की सूखी डालियां हटा दें इतना ही घर के पास रखी ऐसी सभी चीजों को हटा दें, जिनके उड़ने का खत्रा हो टौर्ज, इमर्जनसी लाइट आदी को घर में रखें, ताकि लाइट जाने के हालत में इस्तमाल किया जा सके इमर्जनसी में इस्तमाल के लिए खराब ना होने वाला भोजन हमेशा अपने साथ रखें साइक्लोन के दौरान क्या करे? अगर आपके लाके में तुफान आ चुका है तो आपको सतर करहने के साथ साथ कुछ कदम उठाने की जरूरत है तुफान के दौरान घर से बाहर न निकलें जब तक ऐसा करने के लिए ना कह जा रहा हो यदि सरकार की ओर से ऐसा करने के सलह दी जा रही है तो नज़दी की आश्रेस्थल या कोई सुरक्षित स्थान पर शरण लें यदि आपके पास वहन है और आप घर से बाहर निकलना चाहते हैं तो आरंभिक चेतावनी के समय ही घर से निकल जाएं इस दोरान टेलिफोन लाइनों और धातु के पाइप में विद्दुस संचार हो सकता है इसलिए इन से दूर रहें बिजली पुपकरणों को प्लक से निकल दीजिए और टेलिफोन या अन्य किसी बिजली के उपकरण का इस्तेमाल न किजिए मकान के ऊपर न जाएं मकान के नीचे जमीन के बिलकुल नजदीक रहें किसी पुराने और जर्जर मकान या पेड के समीब बिलकुल न जाएं तुफान पर नजर रखें अगर हवा की रफ़तार थम जाती है तो ये न समझें कि तुफान रुप गया है दूरसी दिशा से हवा फिर चल सकती है यदि आप वहान चला रहे हों तो वहान को समुद्र तट विक्षों बिजली के लाइनों और जलाशेयों से दूर रखें और वहान के भीतर ही रहें साइकलोन के बात क्या करें चक्रवाद गुजर जाने के बाद बेपरवाहन हो जाएं बलकि सावधानी भरे कुछ कतम जरूर उठाएं घर से बाहर न निकलें जब तक आधिकारी क्रूप से ये सलाह दी जा रही हो कि ऐसा करना सुरक्षित है रसोई गैस की रिसाओ की जाच कर लें यदि वो गीला है तो बिजली के उपकरणों का इस्तिमाल भी न करें यदि आपको घर से निकलना ही पड़ रहा है तो आपने ऐसा बहुत देर से किया है तो घर तब तक वापस न आओ जब तक ऐसा करने के सलाह न दी जाए खुले रास्ते से वापस आएं जल्दिवाजी ना करें बिजली के गिरे हुए नंगेतारों छतिगरस्त पुलों मकानों और पेड़ों से सावधान रहें तता बार से प्रभावित अक्षेतर से प्रवेश ना करें साब डसने से बचें और अपने साथ एक छड़ी रखें अपने घर के चारों और साफ सुत्रा रखें और कीतना शक दवाईयों का छड़काओ करें यह जानकारियां आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में बताईये और ऐसे ही दिल्चस्प जानकारियों के लिए बने रही है जन सत्ता के साथ जयते ऑले कमेंट आपको लेँ मेल के साथ जिल्चस्प जानकारियों करेंये जानकारियों कैसी लिवाईयों